दोस्तों, इन्होंने लास्ट थर्टी डेज में अट्ठाईस हजार डॉलर से ज़्यादा अर्निंग किया है एंड इन्होंने अपने चैनल पर लास्ट तीस दिन में सिर्फ और सिर्फ तीन वीडियोस अपलोड किया है एंड उन तीन वीडियोस से उनको 114 मिलियन व्यूज मिला है। दोस्तों, इतना अर्निंग आप भी कर सकते हो इतनी कम मेहनत से, और वो भी copy paste, almost copy paste, full copy paste नहीं, ऑलमोस्ट कॉपी पेस्ट। मैं वो क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पर कॉपी पेस्ट होने के बावजूद आपका खुद का कंटेंट होगा, आप यहाँ पर चीज़ें खुद क्रिएट करोगे। कॉपी पेस्ट मतलब आप सिर्फ उनको देख कर बना रहे हो, बस इतना ही, बाकी सब कुछ जो आपका खुद का होगा, आप खुद अपने कंटेंट के ओनर होंगे एंड आप अपने चैनल को इजीली Monetize कर पाओगे बिना किसी रीयूज या किसी भी YouTube का जो रूल है वो किसी को भी ब्रेक किए बिना आप ये चीज इजीली कर पाओगे। इतना ही अच्छा है आज का ये कैटेगरी, और वो भी सिर्फ और सिर्फ अपने mobile phone का यूज करके एंड kinemaster का यूज करके एंड और एक दो एप्लीकेशन की जरूरत आपको पड़ सकती है। सो वीडियो को केयरफुली देखना, फुल वॉच करना, चीज़ों को सीखना एंड आप देखना कि ये चीज़ दोस्तों आखिर चल क्या रहा है। दोस्तों ये जो कंटेंट है, ये जो टॉपिक है वो है humpty the train. जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर मैंने इस कीवर्ड को सर्च किया है एंड इस कीवर्ड पर जितने भी वीडियोस आए हैं आप उनको देख सकते हैं। ये जो पहला वाला वीडियो है इस पर 3.1 बिलियन व्यूज हैं। यहाँ पर जो दूसरा वीडियो है, मतलब जो तीसरा है, उस पर 108 मिलियन व्यूज है। ये फिलहाल लाइव चल रहा है, सो इसकी बात नहीं करेंगे। यहाँ पर 638 मिलियन व्यूज हैं एंड वो भी ये एक बंगाली चैनल है, आप देख सकते हो यहाँ पर ये बांग्ला यानी कि बंगाली है, रीजनल लैंग्वेज में भी इतना ज्यादा व्यूज, तो आप सोच सकते हो कि हिंदी वगैरह में कितना ज्यादा व्यूज होगा। सो इस तरह का कंटेंट आप कैसे बनाओगे एंड ये कंटेंट एक्चुअल में है क्या, जिनको पता है humpty the train क्या है उनको तो ठीक है, जिनको नहीं पता उनको मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। humpty the train दोस्तों एक्चुअल में एक बच्चों का लर्निंग चीज़ है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने जो वीडियो ओपन करके रखा है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पर एक train है, वो train आ रहा है एंड यहाँ पर थोड़ी देर आने के बाद यहाँ पर
को मैं देख रहा हूँ एप्पल को उस पेड़ पे।
train जो आ रहा है एंड यहाँ पर उसने एक एप्पल को देखा एंड वो एप्पल पेड़ से गिर गया एंड इसके बाद दोस्तों क्या होगा, वो एप्पल वहां से उसके train में चढ़ जाएगा, फिर वो आगे जाएगा, कोई और फ्रूट उसको दिखेगा। यानी कि दोस्तों इसका जो मेन मकसद है बच्चों को एंटरटेनमेंट के थ्रू चीज़ों को पहचानना, मतलब पहचान कराना कि यहाँ पर ये जो है ये चीज़ एप्पल है, ये जो है ये चीज़ नींबू है, इस तरह की चीज़ों को ये लोग करते हैं एंड इस पर इतना ज़्यादा अर्निंग ये करते हैं। एंड दोस्तों अगर आप चैनल पर वीडियोज़ की बात करो तो यहाँ पर सिर्फ humpty the train ही नहीं, इसके अलावा और भी बहुत सारे वीडियोस अपलोड होते हैं। अगर आप चाहो तो इनके हर एक वीडियो पर जो भी वीडियोस ये बनाते हैं, इनके हर एक वीडियो को मैं एक ऐसा ट्रिक लेके आ सकता हूं जिसको आप सिर्फ mobile से बना सकते हैं, इनको एक हार्ड कंपटीशन दे सकते हैं। ये लोग बाय the way mobile से नहीं बनाते हैं, ये ब्लेंडर वगैरह से बनाते हैं जो कि बहुत हाई क्वालिटी software है, जो कि सबकी बस की बात भी नहीं है। सो मैं इसको mobile से करना सिखाऊंगा ताकि आप में से जो भी इस वीडियो को देख रहा है उसके पास ये अर्निंग करने का अपॉर्चुनिटी रहे। एंड हाँ, यहाँ पर ये चीज़ Monetize होगा ये तो आपको पता है क्योंकि सब कुछ ओरिजिनल होगा, खुद का होगा।
एक चीज़ यहाँ पर आपको डाउट हो सकता है कि इनके चैनल पर थैंक्स का या ज्वाइन का बटन क्यों नहीं है। दोस्तों इसका रीज़न यही है कि किड्स कंटेंट में ना तो थैंक्स का बटन होता है ना तो ज्वाइन का बटन होता है। यही रीज़न है कि इनके चैनल में ना ही थैंक्स है ना ही ज्वाइन है, अदर्स कोई भी रीज़न यहाँ पर नहीं है। हाँ, तो जो मैं कह रहा था कि अगर आप कहो इनके चैनल पर जितने भी वीडियोज हैं सबका मैं एक ऐसा ट्रिक लेकर आ सकता हूँ कि वो वाले वीडियो अपने मोबाइल से बना सकते हैं। अगर आपको चाहिए मुझे कमेंट जरूर करना। फिलहाल ये वाला वीडियो देख लो एंड humpty the train सीख लो एंड फिर वीडियोज अपलोड करना स्टार्ट कर दो, अर्निंग करना स्टार्ट कर दो। एक वीडियो अगर वायरल हो गया तो उस एक वीडियो से आप अपने चैनल को Monetize तक कर सकते हैं और वहां से सिर्फ Monetize नहीं, Monetize होने के बाद अर्निंग भी उस एक वीडियो से ही हो सकता है। बस चीजों को सीख लो किस तरह से आप ये काम करोगे। तो चलिए इंट्रो वगैरह प्रूफ वगैरह सब कुछ हो गया। अब टॉपिक की बात करते हैं कि आपको क्या काम करना होगा। सो इसके लिए दोस्तों मैंने अपना mobile phone ले लिया है जो कि एकदम नॉर्मल सा एक mobile phone है। मैं इससे ही काम कर सकता हूं, मतलब आप किसी भी फोन से इस काम को कर सकते हैं अनलेस आपके पास कीपैड वाला फोन हो। ओके, तो सबसे पहले हमको जिस चीज की जरूरत पड़ेगी वो है कुछ इमेजेस की। इसके लिए मैं यहाँ पर पहले तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ। एंड अब इमेजेस हम कहाँ से डाउनलोड करते हैं आपको पता है, इमेज सर्च मैन। हर एक वीडियो में मैं वही दिखाता हूँ, आज चार पांच महीने हो गए। तो यहाँ पर इमेज सर्च मैन को मैं ओपन करता हूँ एंड यहाँ पर देखिए train cartoon, मैं जब रिसर्च कर रहा था मैं इस चीज को सर्च करके रखा हूँ। तो train cartoon आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पर मत देखिए। तो train cartoon मैंने यहाँ पर सर्च किया है एंड यहाँ पर इसके बाद देखिए बहुत सारे ट्रेन के जो कार्टून्स हैं वो मेरे पास आ चुके हैं। ध्यान रखना, मैं नहीं कहूंगा कि डाउनलोड करो एंड यूज कर लो, जी नहीं, वो चीज़ मैं यहाँ पर नहीं कहने वाला हूँ। तो देखिए यहाँ पर सबसे पहले मुझे यहाँ पर ये जो train है, मैं यहाँ पर देखिए इस train को या फिर इस train को अगर ना भी करें, ये देखिए ये जो इमेज पहले है इस train को, इस train को मैं डाउनलोड कर लूंगा। आप किसी को भी कर सकते हो, मुझे ये अच्छा लग रहा है। और हाँ, ये मत सोचना कि यहाँ पर फेस है, मैं इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि फेस मैं इसको रिमूव कर दूंगा एंड अपना खुद का फेस लगाऊंगा, ठीक है। सो यहाँ पर इसके बाद देखिए ये तो train का फ्रंट है जो मैंने ले लिया। अब train का जो बैक साइड, मतलब बैक साइड नहीं, उसको क्या कहेंगे, मतलब जब आप train को साइड से देखते हैं तब train कैसा दिखेगा, हमको वो भी चाहिए। तो इसके लिए देखिए यहाँ पर ये वाला पटरी सही रहेगा, मतलब ये अच्छा लग रहा है, वही वाला train ऐसा लग रहा है, ठीक है। इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। देखिए वैसे तो आप इनको डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप इतनी मेहनत कर रहे हो तो इन इमेजेस को खुद का बना लो। यहाँ पर ये जो इमेजेस हैं ये नहीं आएंगे कॉपीराइट वगैरह, यहाँ पर अगर आप इनको यूज़ करोगे तो नहीं आएंगे, लेकिन अगर आ गए तो सो इन इमेजेस को खुद का बनाना सीखना होगा। तो चलिए वो बनाना सीखते हैं। इसके लिए दोस्तों हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर देखिए I B I S Paint X नाम का जो ऐप है, ये मैंने आपको पहले भी दिखाया हुआ है, इसको ओपन करेंगे। फिर यहाँ पर माय गैलरी में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर प्लस वाला जो साइन है इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ आप किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हो। मैं सिंपल पहला वाला जो है उसको ही ओके कर देता हूँ। एंड अब इसके बाद हमको हमारा जो इमेज है वो यहाँ पर इंपोर्ट करना होगा। इसके लिए हम लेयर में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर देखिए एकदम नीचे जो है यहाँ पर ये रहा इंपोर्ट पिक्चर जहाँ पर है उस पर हम टच कर देंगे। एंड अब जो train मैंने डाउनलोड किया था उसको मैं यहाँ पर इंपोर्ट कर लूंगा। अब मैं इसको ठीक तरह से सेट कर लूंगा ताकि यहाँ पर मुझे सिर्फ train चाहिए, ठीक है, मुझे अदर्स जो सीन है वो नहीं चाहिए, ठीक है। तो इसको अब राइट कर देते हैं। अब जो ऑप्शन आएगा उसको हम कैंसिल करेंगे एंड इसके बाद यहाँ पर प्लस में क्लिक करेंगे एंड अब यहाँ पर हम इसी train को दोबारा ड्रॉ करेंगे। इससे क्या होगा, ये train जो है वो हमारा हो जाएगा। चलिए ड्रॉ करते हैं एंड इसके लिए हम सिंपल ब्रश में आएंगे एंड ब्रश में आने के बाद यहाँ पर ये देखिए ब्रश पर हम कर-, टच करेंगे एंड यहाँ पर जो भी है उसको ही रहने देंगे। अब हम आउटलाइन के लिए ब्लैक ही सिलेक्ट करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैंने स्क्रीन को जूम किया एंड अब हम यहाँ पर आउटलाइन पे काम करना स्टार्ट कर देंगे। देखिए मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, सो आउटलाइन इधर उधर हो सकता है, आप ध्यान से करना ताकि यहाँ पर एक्चुअल में ये जो ड्रॉ है मैं बहुत जल्दी करूँगा, लेकिन ये जो train है इसको ड्रॉ करने में मुझे लगता है तकरीबन आधा एक घंटा टाइम तो लगना ही चाहिए, लेकिन अगर मैं उतना टाइम दूंगा तो आपको सिखाऊंगा कब। तो यहाँ पर ये रहा एंड इसके बाद ये जो हमारा फेस का सर्कल है वो मैंने ड्रॉ कर लिया। अब इसका आउटलाइन भी तो हमें ड्रॉ करना है, तो वो यहाँ पर यहाँ से निकला है, सो मैं यहाँ से इसको ले लूँगा। तो चलिए ये जो फेस का आउटलाइन था वो मेरा ड्रॉ हो चुका है। अब यहाँ पर इसके बाद देखिए ये जो सारी चीज़ें हैं इनको भी हमको ड्रॉ करना है। आप चाहो तो इसको स्किप कर सकते हो, अगर आपको ये हार्ड लगता है तो आप इसको स्किप कर सकते हो, ठीक है। आप सिंपल इसी इमेज का यूज़ कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर ड्रॉ कर ले रहा हूँ एंड यहाँ पर ये रहा एंड यहाँ पर ये रहा एंड इस तरह से इसको कर दिया। अब ये जो पीछे वाला है इसको भी हमको ड्रॉ करना होगा। मैं बहुत जल्दी जल्दी कर रहा हूँ, सो ड्राइंग खराब होगा, आप ध्यान से करना।
Man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 No filter, I got no filter.
तो देखिए दोस्तों अब फाइनली मेरा जो ड्राइंग है वो कंप्लीट होने के आसपास आ चुका है, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मैंने कोई भी टायर्स जो है वो ड्रॉ नहीं किया है। एक्चुअल में यहाँ पर इसको भी मिक्स करना मैं भूल गया था। सो टायर्स मैंने जो है वो ड्रॉ नहीं किया क्योंकि टायर्स जो है हम train के साथ अटैच नहीं करेंगे, इससे वो टायर जो है वो रोल नहीं होगा, टायर हम अलग से बनाएंगे। इसके बाद देखिए यहाँ पर ये जो सीन है, अब अगर मैं इसका बैकग्राउंड मतलब जो इसका ओरिजिनल इमेज है अगर मैं उसको रिमूव करके दिखाऊं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये इमेज मेरा कंप्लीट train के जैसा लग रहा है। सिर्फ ये जो लाइन है ये मैं कनेक्ट करना भूल गया था, सो इसको भी मैंने कनेक्ट कर दिया। देखिए लग रहा है train. अब इसको कलर करने की बारी है। तो कलर हम क्या करेंगे, कलर आप सिंपल वही कलर दे सकते हो जो इन्होंने यूज़ किया, या फिर अलग भी दे सकते हो, आपकी मर्जी है। सो मैं यहाँ पर कुछ अलग करने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर कलर में जाते हैं एंड कलर को पहले तो ब्लू करते हैं एंड इसके बाद यहाँ पर यहाँ पर जो ब्रश था उस पर टच करके बकेट करेंगे एंड ब्लू को मैं क्या करूँगा, ब्लू को इन यहाँ पर ब्लैक हो गया फिर से, सॉरी, यहाँ पर ब्लू करते हैं एंड अब ब्लू को मैं यहाँ पर ये जो हमारा बॉर्डर्स पर नहीं देना था, यहाँ पर ये देखिए ये ब्लू हो गया। अब आपको कुछ चीज़ें ब्लू कर देनी है। फॉर एग्जांपल इसको ब्लू कर देते हैं एंड इसको ब्लू कर देते हैं, इसको ब्लू कर देते हैं। आप देखना ये जस्ट मेरा आ, मैं जस्ट आपको जल्दी जल्दी दिखा रहा हूँ, सो ये चीज़ दिखा रहा हूँ, बाकी आप अपना क्रिएटिविटी यूज़ करना, ठीक है। यहाँ पर ये यहाँ तक ये चीज़ मैं ब्लू रखूँगा। इसके बाद इस चीज़ को मैं रेड कर दूंगा, थोड़ा सा कलरफुल करना, क्योंकि बच्चे जो है कलरफुल चीज़ें देखना ज़्यादा पसंद करते हैं। सो यहाँ पर इसको भी रेड कर दिया, अब इसको रेड कर देंगे। अब यहाँ पर क्या करेंगे, हम येलो पे जाएंगे एंड यहाँ पर मैं येलो कर दूंगा, इसको भी येलो कर दूंगा एंड और क्या पोर्शन है यहाँ पर ग्रीन पे चलते हैं। अब सामने का स्टाइल में हमको कुछ और कलर भी अगर आप चाहे तो ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल ये वाला कलर थोड़ा सा अलग है, सो इसको हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं एंड यहाँ पर ये जो लाइट वाला कलर होगा इसको वाइट रखना होगा एंड इस लाइट को थोड़ा सा येलो वाइट टाइप का कर देते हैं। यहाँ पर ये जो सीन है, ये मतलब ये जो कलर है इसको इस टाइप का करते हैं, ये इस लाइट को भी वैसा करते हैं एंड ऊपर जो लाइट है इसको भी हम वैसा कर देंगे। अब देखिए यहाँ पर जो स्टील का कलर है हम थोड़ा सा वैसा कलर देने की कोशिश करेंगे। हमारा जो मेटल पोर्शन है वहाँ पर फॉर एग्जांपल ये वाला पोर्शन है एंड मेटल के बाद ये जो चीज़ है, ये जो पोर्शन है, इनको हम कुछ कलर नहीं देंगे क्योंकि हमें ये चीज़ ट्रांसपेरेंट चाहिए, ठीक है। एंड इसको भी हम मेटल का कलर देंगे इसको। और ये देखिए, सो अब हमारा train देखिए काफ़ी अच्छा लग रहा है। सिर्फ एक दो जगह पे कलर नहीं हुआ, उनको हमको कलर करना होगा। यहाँ पर इस वाले कलर को दे देते हैं एंड यहाँ पर इस वाले कलर को दे देते हैं। यहाँ पर भी कलर छूट गया है, तो आपको इस तरह से देख लेना है कि कहाँ पर कलर है एंड कहाँ पर नहीं है। अब देखिए यहाँ पर जो उनका लोगो था, यहाँ पर मैंने अपना लोगो लगा दिया, अरिन लिख दिया। सो यहाँ पर आप इसको भी कलर कर देना एंड इस तरह से यहाँ पर आप मेरा लोगो मत लगाना, अपना लोगो लगाना एंड इसको भी कलर कर दिया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर जो ब्लैक आउटलाइंस है वो नज़र आ रहा है। आप चाहो तो इसको रिमूव कर सकते हो, आप चाहो तो इसको रख सकते हो, आपकी मर्जी। मैं यहाँ पर इसको रखूँगा क्योंकि इसको रखने से आ, मुझे अच्छा लगता है। मुझे आउट मैं जब भी कार्टून क्रिएट करता हूँ मैं आउटलाइन ज़रूर रखता हूँ, आउटलाइंस मुझे अच्छे लगते हैं देखना। इसको कलर कर दिया, यहाँ पर इसको कलर कर दिया एंड इसके बाद इसको कलर कर दिया, इसको भी एंड इसको भी। अब देखिए यहाँ पर सब कुछ तो कंप्लीट नहीं हुआ, यहाँ पर येलो को फिर से सिलेक्ट करना होगा एंड इस पोर्शन को मैं कलर करना भूल गया था। चलिए अब हमारा train देखिए तैयार है। अब आप चाहो तो इस train का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर इसको जो है मेटल का कलर देना था तो यहाँ पर मैं देना तो भूल गया। यहाँ पर ऐसा करते हैं एंड ऐसे कोई कलर दे देते हैं एंड यहाँ पर फिर से एक बार कोई ब्लू वगैरह लेते हैं एंड ये जो चीज़ है इनको फिल कर देते हैं। तो पूरा का पूरा train जो है हमने कलर कर दिया। अब अगर आप चाहते हो कि कुछ डिज़ाइन वगैरह करना, आप वो कर सकते हो। यहाँ पर इतना सारा जगह है आपके डिज़ाइन के लिए। जैसा आप अगर इसको यहाँ पर अगर मैं एक्टिव करता हूँ, देखिए डिज़ाइन वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं, आप वैसा कर सकते हो ईजिली, या फिर आप ऐसा भी छोड़ सकते हो जैसा मैंने अभी छोड़ दिया है। मैं इस पर और ज़्यादा टाइम इन्वेस्ट नहीं कर सकता, वरना वीडियो शायद दो तीन घंटे की हो जाएगी। सो यहाँ पर अब मैं इसको ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड से सेव कर लूंगा। यहाँ पर एरो टाइप का है, उस पर क्लिक करेंगे, सेव एज ट्रांसपेरेंट पीएनजी पर मैंने क्लिक कर दिया। अब मेरा ये फाइल जो है वो पीएनजी में हो चुका है। ठीक है, ये एक प्रोसेस था। जो दूसरा प्रोसेस है वो मैं आपको रिमूव करके दिखाता हूँ। देखिए, अगर आप ड्राइंग करना नहीं चाहते तो आप उस केस में क्या करोगे, आप यहाँ पर क्रोम में जाओगे एंड इसके बाद यहाँ पर आप रिमूव डॉट बी जी ओपन करोगे। यहाँ पर आपको बताया गया कि आपका इमेज आपको अपलोड करना है, तो आप यहाँ पर आपका इमेज अपलोड कर दो। इस वाले इमेज को हमको अपलोड करना है क्योंकि इसका बैकग्राउंड हमने, मतलब ये जो train है ये हमने नहीं बनाया है। ठीक है, सो यहाँ पर इसका बैकग्राउंड मैंने रिमूव कर लिया। अब मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ। अब देखिए, अगर मैं इसको ओपन करके आपको दिखाता हूँ तो आप एक चीज़ देख सकते हैं कि इसका जो धुआं टाइप का है ऊपर वो रिमूव नहीं हुआ है। उसके लिए हमको क्या करना होगा, उसके लिए हम सिंपल यहाँ पर जाएंगे बैकग्राउंड इरेजर में एंड उसी इमेज को फिर से लेंगे। ये रहा वो वाला इमेज एंड यहाँ पर इसको हम जितना हो सके छोटा करके निकाल देंगे, या फिर ऐसे अगर कर दिया, चलिए ये तो पूरा निकल ही गया। ठीक है, अगर कुछ चीज़ें रह गई तो आप इसको यहाँ से, जैसे कि ये वाला जो चीज़ है इसको मैं इस तरह से यहाँ से रिमूव कर दूंगा। हो गया। अब इसको राइट करते हैं एंड इसको सेव कर लेते हैं। तो अब हमारा सब चीज़ें कंप्लीट हो चुका है। अब मैं क्या करूंगा, अब हमको इन चीज़ों को एनिमेट करना है। उसके लिए हमको रेल लाइन की ज़रूरत पड़ेगी और वो रेल लाइन हम कहाँ से लाएंगे, अगेन हम डाउनलोड करेंगे इमेज सर्च मैन में एंड उसको अगर आप चाहो तो ड्रॉ कर लेना, अगर आपको ड्रॉ नहीं करना है तो उसका आप बैकग्राउंड जो है वो रिमूव कर लेना। तो मैं फिलहाल kinemaster में चलता हूँ एंड kinemaster में जाने के बाद आपको जो चीज़ करना है, आपको एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करना है एंड फिर ऑफकोर्स सिक्सटीन नाइन में करना एंड फिर आपको जो फाइल्स है वो आपको ले लेनी है। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करें, मीडिया में जाएंगे, बैकग्राउंड में जाएंगे एंड एक ग्रीन बैकग्राउंड हम लेंगे। ग्रीन तो यहाँ पर है नहीं, सो ब्लैक लेंगे एंड ब्लैक लेने के बाद यहाँ पर कलर ऑप्शन में जाएंगे एंड यहाँ पर ग्रीन सिलेक्ट कर देंगे। हो गया हमारा ग्रीन स्क्रीन। अब देखिए यहाँ पर लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे एंड अब यहाँ पर जो train मैंने बनाया इसको हम ले लेंगे। एक चीज़ यहाँ पर प्रॉब्लम है कि हमारा जो बैकग्राउंड है एंड वो ग्रीन है एंड हमारे train में भी हमने ग्रीन कलर डाल दिया है। सो ये चीज़ आपको नहीं करनी है, ठीक है। ये गलती मैंने कर दिया है, कोई बात नहीं। यहाँ पर आप जो करोगे, यहाँ पर एक चीज़ करना, यहाँ पर मैं फिलहाल आप ग्रीन स्क्रीन करना, मैं यहाँ पर कलर को चेंज करके क्या रखूँ, सब कलर तो मैंने ले लिया है train में। चलिए हम यहाँ पर ब्लैक रख लेते हैं और कोई ऑप्शन नहीं है। अब ये जो इमेज है इस पर हमें व्हील्स फिट करने के train चल रहा है। अब दोस्तों व्हील के लिए मैंने गूगल में सर्च किया train wheel PNG and यहाँ पर एक अच्छा सा पीएनजी मैंने सिलेक्ट किया एंड फिर उसको डाउनलोड किया एंड उसका बैकग्राउंड मैंने रिमूव डॉट बीजी में जाकर रिमूव कर लिया। एंड अब दोस्तों हम वापस आ चुके अपने kinemaster में। अब हम लेयर में जाएंगे और मीडिया में जाएंगे और अब डाउनलोड वाले फोल्डर से हम ये वाला व्हील जिसको हमने अभी भी जस्ट डाउनलोड किया इसको हम यहाँ पर ले लेंगे एंड इसको थोड़ा सा छोटा करना होगा एंड इसको ठीक जगह पर पोजीशन करना होगा जिस तरह से ऐसा लगे कि हाँ ये जो व्हील है ये ओरिजिनल है। तो देखिए इस तरह से हमने इस व्हील को सेट कर दिया। अब दोस्तों यहाँ पर ये व्हील जो है वो मूव नहीं हो रहा है एंड व्हील का कलर ब्लैक है। सो यहाँ पर दिक्कत जो बहुत सारी आ रही है, यहाँ पर हमारा कलर बिल्कुल भी मैच नहीं कर रहा है। व्हील का कलर ब्लैक है, मतलब जब हम इसका ग्रीन स्क्रीन रिमूव करेंगे ब्लैक कलर का तब इसका व्हील रिमूव हो जाएगा। सो इसके लिए हमको कोई ऐसा कलर चूज करना होगा जो हमारे train में नहीं है एंड हमारे train में हर टाइप का कलर है। सो यहाँ पर आप एक सीख लेना, एक चीज करना कि आप जो train बनाओगे उस train में ग्रीन कलर का यूज आप बिल्कुल मत करना। फिलहाल मैंने कर दिया है, अब उसको स्टार्टिंग से तो मैं नहीं बना रहा हूँ। सो यहाँ पर मैं इसको डिलीट कर देता हूँ इस train को एंड यहाँ पर मीडिया में जाकर जो train हमने डाउनलोड किया था हम उसका एक बार बैकग्राउंड रिमूव करके उसको यूज़ कर लेते हैं, वरना ये वीडियो बहुत बड़ा हो जाएगा अगर मैं फिर से एक बार इसको करने लगा। सो अब हम उस train को लेंगे एंड यहाँ पर इस train को ऐड कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये जो train के व्हील्स हैं ये आ चुके हैं, लेकिन आपको ये व्हील्स रिमूव कर देनी है। सो अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर ये जो व्हील है हमारा ये पीछे जा चुका है, पीछे के लेयर में। सो हम यहाँ पर ऊपर में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर मूव टू फॉरवर्ड करेंगे, ब्रिंग टू फॉरवर्ड। सो अब देखिए हमारा जो व्हील है वो यहाँ पर आ चुका है एंड इसको अब इस तरह से हमको सेट कर देना है इस व्हील के ऊपर। एक्चुअल में वो जब आप इसको बनाओगे तब वो वाला व्हील नहीं रहेगा एंड अगर आप डाउनलोड करके यूज़ कर रहे हो, सो ये मतलब अगर आप बैकग्राउंड को रिमूव कर रहे हो एंड फिर यूज़ कर रहे हो उसी इमेज को, उस केस में आप उस व्हील को जो यहाँ पर है उसको रिमूव कर देना, मतलब बैकग्राउंड इरेजर जो ऐप है उससे इसको रिमूव कर देना। अब यहाँ पर इसके बाद आप क्या करोगे, यहाँ पर देखिए जो हमारा ये वाला व्हील है ये एक्चुअल में एक्चुअल में हम पहले इसको स्क्रीन को ग्रीन कर लेते हैं वरना दिक्कत होगा। सो यहाँ पर कलर में जाते हैं एंड यहाँ पर ग्रीन स्क्रीन कर लेते हैं हमारे बैकग्राउंड को। अब इसको राइट कर देते हैं। सो हो गया। अब यहाँ पर इस वाले जो व्हील है इसको हम टच करेंगे एंड टच करने के बाद यहाँ पर देखिए इसको थोड़ा बड़ा करते हैं एंड इस तरह सेट करते हैं एंड इसके बाद ओवरऑल एनिमेशन में जाकर हम इसको क्लॉकवाइज कर देंगे एंड देखिए हमारा जो व्हील है वो मूव करना स्टार्ट कर चुका है। यहाँ पर जब हम एक्चुअल में train को इस पोजीशन में दिखाएंगे तब हम train का व्हील जो है वो मूव नहीं करेंगे, हम train का व्हील मूव करेंगे। यहाँ पर देखिए जो फेस है वो बात करेगा, जब हम स्टिल रहेंगे train को तब हम इस चीज़ का यूज़ करेंगे। सो यहाँ पर व्हील को मैं ऐसे छोड़ दूंगा एंड train का व्हील हम कब मूव करेंगे, जब वो train चलेगा, मतलब जब हमको train साइड से दिखाना है तब हम इस व्हील को मूव करेंगे। सो इसको मैं डिलीट कर देता हूं एंड लेयर में जाते हैं, मीडिया में जाते हैं एंड अब यहाँ पर इरेजर में जाकर हमको वो वाला क्लिप ले लेना है जब train जा रहा है, फॉर यहाँ पर ये रहा। अब यहाँ पर जो व्हील है इसको मूव टू फ्रंट कर लेंगे, ये रहा।
अब यहाँ पर व्हील के जगह हम व्हील फिट करेंगे। ध्यान दें कि आपका जो व्हील है वो आपको मूव कर मतलब रिमूव करना है जब आप इसका बैकग्राउंड रिमूव कर रहे हो, ठीक है। सो यहाँ पर इसके व्हील को आपको ठीक जगह सेट करना है और इसके बाद जैसे ही आप एनिमेशन में जाकर, ओवरऑल एनिमेशन में जाकर इसको क्लॉकवाइज घुमाओगे या फिर काउंटर क्लॉकवाइज घुमाओगे, ये train ऐसा लगेगा कि चल रहा है। इस तरह से आपको जितने भी train के पहिए हैं आपको सेम चीज़ करना है एंड इस तरह से आप इसको कर पाओगे। अब इसके बाद हम स्टोरी कैसे बनाएंगे, train कैसे चलेगा, ये सारी चीज़ों पर बात करेंगे। सो फिलहाल हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे एंड एक्सपोर्ट बहुत ज़्यादा हो रहा है, इसको थोड़ा सा छोटा करते हैं एंड अब हम इसको एक्सपोर्ट करेंगे एंड नया एक फाइल हम तैयार करेंगे जहां पर हम एक्चुअल में इस train को मूव करवाएंगे, जहां पर हम स्टोरी बिल्ड करेंगे। सो इसके लिए हमको सबसे पहले एक अच्छा बैकग्राउंड की जरूरत पड़ेगा। सो हम इसको एक नया प्रोजेक्ट ओपन करते हैं एंड किसी भी बैकग्राउंड इमेज का यूज़ हम करेंगे। आप चाहो तो आप सिंपल इमेज सर्च मैन में से कोई भी एक अच्छा बैकग्राउंड इमेज चूज कर सकते हो। मेरे पास बहुत सारे हैं, सो मैं यहाँ पर किसी का भी यूज़ कर सकता हूँ एंड यहाँ पर देख लेते हैं कौन सा वाला बैकग्राउंड अच्छा होगा। सो इसका यूज करेंगे एंड अब इसके बाद हम लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, एक्सपोर्ट में जाएंगे एंड जो ट्रेन्स हमने एक्सपोर्ट की हुई थी उन ट्रेन्स को यहाँ पर ले लेंगे। सो अब इस तरह से इस train को करेंगे एंड इसके बाद देखिए यहाँ पर हम नीचे क्रोमा की में आएंगे, एनेबल करेंगे एंड अब देखिए हमारा जो train है वो चल रहा है। लेकिन इस वक्त क्या हो रहा है कि हमारा जो train है वो ज़मीन पे चल रहा है, इसको रेलवे ट्रैक में चलाना है। इस केस में हमको क्या करना होगा, हमको रेलवे का जो ट्रैक है वो भी डाउनलोड करना होगा। सो हम अगेन आ चुके हैं इमेज सर्च मैन में एंड यहाँ पर हम डाउनलोड करेंगे रेलवे ट्रैक एंड ये हमारे पास रेलवे ट्रैक आ चुके हैं। लेकिन यहाँ पर एक दिक्कत है कि ये सारे सीधे जा रहे हैं एंड हमको ऐसा रेलवे ट्रैक चाहिए। सो वो कहीं ना कहीं मिल ही जाएगा। ये रहा, ये एक है, सो इसका भी यूज़ हम कर सकते हैं, या फिर अगर कोई बड़ा रेलवे ट्रैक होता तो और भी अच्छा होता। चलिए एक बार इसके बाद में कार्टून सर्च करके देखते हैं अगर कुछ मिलता है। ये देखिए ये वाला काफी अच्छा लग रहा है, सो इसको हम डाउनलोड कर लेंगे एंड डाउनलोड करने के बाद हम वापस जाएंगे अपने kinemaster में, लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे, पिक्चर्स में जाएंगे एंड इसका यूज करेंगे। लेकिन यहाँ पर इसका बैकग्राउंड हमने रिमूव नहीं किया, सो इसका बैकग्राउंड रिमूव करना होगा। सो अब हम वापस जाएंगे अपने बैकग्राउंड रिमूवर में यहाँ पर, या फिर आप रिमूव डॉट बीजी से भी कर सकते हो, आपकी मर्जी। मैं यहाँ पर रिमूव डॉट बीजी से ही कर लेता हूँ, ईजी होगा। सो यहाँ पर अपलोड इमेज करते हैं एंड इसके बाद यहाँ पर इसको अपलोड करके डन कर देते हैं एंड अब इसका बैकग्राउंड देखिए रिमूव होके आ जाएगा। सो आ चुका है, अब मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ एंड अब डाउनलोड होने के बाद मैं चलता हूँ अपने kinemaster में एंड अब यहाँ पर लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे एंड डाउनलोड फोल्डर में से इस रेलवे ट्रैक को सिलेक्ट कर लेंगे। देखिए यहाँ पर दो रेलवे ट्रैक है, हमको इसकी जरूरत नहीं है, हमको सिर्फ एक रेलवे ट्रैक चाहिए। सो हम यहाँ पर क्रॉपिंग में जाएंगे एंड एक रेलवे ट्रैक को यहाँ से क्रॉप आउट कर देंगे। अब देखिए हमारे पास सिर्फ एक रेलवे ट्रैक है, यहाँ पर ये रहा। अब मैं इसको डुप्लीकेट करके इसके बाद लगा सकता हूँ, ये रहा। इस तरह से आप इसको कर सकते हैं। यहाँ पर फिर से एक बार डुप्लीकेट किया एंड फिर से इसको यहाँ पर लगा दिया।
एंड फिर से इसको डुप्लीकेट किया एंड फिर से इसको यहाँ पर लगा दिया। सो हमारा ये चीज़ कंप्लीट हो चुका है। अब हम train पे टच करेंगे एंड इसको हम ब्रिंग टू फ्रंट कर देंगे। अब देखिए रेलवे ट्रैक के ऊपर हमारा जो train है वो चल रहा है। इस तरह से हो गया, यहाँ पर ये सारा चीज़ क्लियर हो गया। अब हम train को मूव करता हुआ कैसे दिखाएंगे, वो भी बहुत ही सिंपल है। वो ऐसा नहीं कि हम इसको कर नहीं सकते, उसका भी एक ट्रिक है। उसके लिए हम क्या करेंगे, पिक्स आर्ट ओपन करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं पिक्स आर्ट मैंने ओपन कर लिया है एंड इसके बाद प्लस में क्लिक करेंगे, एडिट फोटो में क्लिक करेंगे एंड अब हम नॉर्मल कोई भी बैकग्राउंड आप ले सकते हो। मैं यहाँ पर, अ, बैकग्राउंड ले रहा हूँ एंड इसको ट्रांसपेरेंट सेलेक्ट कर रहा हूँ। एंड इसके बाद मैं क्या करूंगा, देखिए टूल्स में जाएंगे, क्रॉप करेंगे एंड इसको बहुत ही छोटा कर देंगे। वो कैसे करेंगे आप देखिए, इस चीज़ को आप ध्यान से देखना, चीज़ को समझना। यहाँ पर हम इसको और भी छोटा करेंगे, यहाँ पर इतना छोटा कर लूंगा, ठीक है। आप देख लो मैंने कितना छोटा किया। इसके बाद आप क्या करोगे, देखिए इसके बाद आपको बैकग्राउंड सिलेक्ट करना है। अब देखिए आपको ऐसा मानना है कि इसको जूम करते हैं और भी ज़्यादा जूम करते हैं एंड ऐसा आपको प्रेडिक्ट करना है कि ये जो सीन है ये एक बहुत बड़ा सीन है, ये मेरा इमेज है। यहाँ पर इसको और ज़्यादा आप जूम कर लीजिए। अब देखिए ये आपका इमेज हो गया। अब आपको इस इतने सी पार्ट के ऊपर काम करना है। वो काम आप क्या करोगे, आप देखिए स्टिकर में आओगे एंड यहाँ पर स्टिकर में आप सर्च करोगे ट्री। अगर मैं सर्च करता हूँ तो देखिए यहाँ पर ये वाला जो ट्री है इसका यूज़ मैं यहाँ पर इसको और छोटा करना होगा, आप चाहे तो और छोटा कर सकते हैं। इस तरह से आप इस ट्री को यहाँ पर सेट करेंगे एंड देखिए जब आप जूम करेंगे तो ट्री कितना बड़ा हो जाएगा। सो यही यहाँ पर ट्रिक है। सो इसके बाद हमको और भी चीज़ें चाहिए होंगी। सो इसके लिए हम फिर से एक बार स्टिकर में टच करेंगे एंड स्टिकर में आप कुछ भी अगेन सेलेक्ट कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल ट्री ही आप और भी, अ, ट्री यहाँ पर ले सकते हो। इस ट्री को लेते हैं एंड इस ट्री को हम डाउनलोड हो रहा है यहाँ पर। अब इसको हम छोटा करके इसके बगल में लगाते हैं। इस तरह से आप इस ट्री को कर लेना। अब इसके बाद आपको स्टिकर में जाना है एंड इस तरह से आपको होम, जैसे कि यहाँ पर अब देखिए अगर मैं होम करता हूँ तो यहाँ पर होम वाला बटन आ चुका है। तो यहाँ पर आपको होम भी यहाँ पर एक्चुअल में यहाँ पर ये एक घर है। सो इस घर को आपको सेट कर लेना है। एंड हाँ, पिक्सार्ट पर ये चीज़ें कुछ चीज़ें पेड है। आपको यहाँ पर पिक्सार्ट का जो ओरिजिनल एप्लीकेशन है यानी कि प्रो वाला वर्जन है उसका यूज़ आपको करना होगा अगर आपको ये सारी चीज़ें यूज़ करनी है, वरना आप सारी चीज़ें यूज़ नहीं कर पाएंगे। इसके लिए आप कैनवा का यूज़ कर सकते हैं या फिर पिक्साबे से इमेजेस डाउनलोड करके आप छोटा छोटा करके इसको यूज़ कर सकते हैं। सो ये देखिए मेरा होम भी आ चुका है। जिस जितना छोटा आप करेंगे उतना आपके लिए बेटर है चीज़ों को समझना, ठीक है। अब देखिए इस तरह से, अब इसका एग्जाम्पल देखिए मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने ऐसे करके कैसा एक सीन बनाया है। ये देखिए आप अभी स्क्रीन पर जो देख रहे हैं ये कितना लंबा इमेज है, लेकिन अगर आप, मैं आपको यही चीज़ दिखाने की कोशिश कर रहा हूं जो एक लाइव वीडियो में दिखाना पॉसिबल नहीं है। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इसका एक पोर्शन को जूम करता हूँ तो देखिए सबसे पीछे मैंने आसमान डाला है, उसके बाद मैंने ज़मीन दिया है, उसके बाद एक ट्री दिया है, उसके बाद यहाँ पर एक ट्री है, उसके बाद एक गाड़ी है, उसके एकदम सामने जो है यहाँ पर फ्लावर्स हैं एंड उसके बाद यहाँ पर देखिए रोड है। इस रोड की जगह आपको रेल लाइन करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए जैसे जैसे आप आगे आते जाओगे, यहाँ पर देखिए यहाँ पर मैंने मंदिर वंदिर सब कुछ बनाया हुआ है। इस तरह से ये चीज़ आप थोड़ा सा सोच रहे होंगे आखिर ये है क्या, चलिए आपको वो दिखाते हैं आखिर ये है क्या। तो इसके लिए हम फिर से वापस आते हैं अपने kinemaster में एंड अब kinemaster में हम एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे एंड यहाँ पर इस इमेज को मैं ले लूंगा एंड इस इमेज को लेने के बाद यहाँ पर जैसे ही मैं इसको थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, देखिए यहाँ पर मैंने एक्चुअली इधर से इधर आ रहा है, मेरा रॉन्ग हो रहा है, इधर से इधर आएगा। देखिए यहाँ पर मैंने इस चीज़ को जूम इन कर दिया, ठीक है। यहाँ पर आप चाहो तो और ज़्यादा कर सकते हो, फॉर एग्जाम्पल ऐसे कर दिया, ठीक है। अब एंड में जो है हम एंड को इस तरह से करेंगे, यहाँ पर इस चीज़ को यहाँ पर एंड करेंगे, ये रहा, ठीक है। अब अगर आप इसको प्ले करेंगे तो ये देखिए ऐसे देखने लगेगा, यानी कि ये चीज़ इस तरह से होगा। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, हम इसको एक्सपोर्ट कर लेंगे। एक्सपोर्ट करने के बाद क्या होता है वो हम, मैं आपको दिखाता हूँ। अब मैं वापस आ चुका हूँ अपना वो पुराने क्लिप पर और इसका जो बैकग्राउंड था वो मैंने डिलीट कर दिया, मीडिया में गया, एक्सपोर्ट में गया एंड इस वीडियो को मैंने यहाँ पर ले लिया। अब देखिए ये कैसा लगेगा देखने में, कैसा लग रहा है कि train मूव हो रहा है, ऐसा नहीं लग रहा है क्योंकि हमारा जो इमेज है वो उल्टा हो रहा है। यहाँ पर इस इमेज को मैंने कुछ गलत कर दिया, इस इमेज को मुझे अलग करना था, इस इमेज को उल्टा करना था। मैंने इसको यहाँ पर फिर से एक बार देखिए, यहाँ पर जो एंड में मतलब जो पहले होगा वो ये वाला सीन होगा क्योंकि हमारा गाड़ी उल्टा चल रहा है और इसके बाद यहाँ पर इसको वो पहला वाला सीन देना है ऐसे। अब इसको हम एक्सपोर्ट फिर से एक बार करेंगे, अब ये चीज़ सही लगेगा। वीडियो बहुत लंबा हो रहा है I know, लेकिन चीज़ों को सीखना ज़रूरी है, ठीक है। यहाँ पर आप बैक करोगे एंड फिर से एक बार हमारे जो ओरिजिनल, अ, हमारा जो प्रोजेक्ट था उस पर जाएंगे एंड यहाँ पर मीडिया में जाएंगे, एक्सपोर्ट में जाएंगे एंड ये इस वाले को ले लेंगे। अब देखिए अगर मैं train को चलाऊँ, देखिए ऐसा नहीं लग रहा है कि train आगे जा रहा है। अब इसके लिए हमको क्या करना होगा, हमारा जो रेल लाइन है उसको हमको नीचे करना होगा, ताकि यहाँ पर फॉर एग्जांपल अगर मैं रेल लाइन को डिलीट ही कर देता हूँ, चलिए मैंने सारे रेल लाइन्स को डिलीट कर दिए एंड अब मैं यहाँ पर train को सिलेक्ट करता हूँ एंड train को यहाँ पर नीचे इस तरह से अगर मैं कर देता हूँ, सो अब देखिए वीडियो कैसा होगा। देखिए लग नहीं रहा कि train चल रहा है। अब आप इसको स्पीड भी कर सकते हैं, वो कैसे करेंगे, देखिए train जो चल रहा है उसको अगर आप डुप्लीकेट करोगे सो यहाँ पर आप इसको यहाँ से ला सकते हो एंड इसको अगर आप डुप्लीकेट करोगे तो आप इसको ऐसे कर सकते हो, इसको डुप्लीकेट करके इसको आप ऐसे कर सकते हो। अब हम नीचे का जो सीन है उसको अगर स्पीड कर देंगे, फॉर एग्जांपल अगर मैं इसको टू एक्स कर दूंगा या फिर वन टू एक्स से थोड़ा सा कम करूंगा, तो अब देखिए ऐसा लगेगा कि हमारा train बहुत फास्ट मूव कर रहा है। इसको आप जितना ज़्यादा स्पीड दोगे आपका train उतना ही फास्ट मूव होगा। तो दोस्तों इतना दूर था कि आपका train चलेगा कैसे, अब चलने के बाद एप्पल कैसे पड़ेगा उसको भी थोड़ा सा शॉर्ट में समझा देते हैं, वरना वीडियो कंप्लीट नहीं होगा एंड इनकम्प्लीट चीज़ें मुझे अच्छी नहीं लगती। सो अब देखिए, मान लीजिए अब हमारे एक नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करेंगे हम, क्योंकि यहाँ पर बहुत कचरा हो चुका है। सो अब इसके बाद हम मान लीजिए आपको सिर्फ दिखाएंगे कि एप्पल आप कैसे तोड़ोगे। एंड यहाँ पर इस वाले train को मान लेते हैं कि ये पटरी पर ही है, पटरी पर चल रहा है। अब यहाँ पर हम एप्पल तोड़ना सीखेंगे। सो यहाँ पर आप एप्पल की जगह जैसे पहले मान लीजिए एप्पल हम तोड़ रहे हैं, उसके बाद हम थोड़ा train को आगे जाएंगे, उसके बाद कुछ और चीज़ें हम तोड़ेंगे। अच्छा, train से हम बात कैसे करवाएंगे वो भी ज़रूरी है। इसके लिए हम देखिए लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे एंड इसके बाद हमारे पास मुँह शायद डाउनलोड किया हुआ है मैंने। जी हाँ, ये देखिए ये फेस है, इसका जो ग्रीन स्क्रीन है वो हम यहाँ पर रिमूव कर देंगे एंड इसके लिए हम क्रोमा की में जाएंगे, एनेबल कर देंगे एंड इसका ग्रीन स्क्रीन देखिए दोस्तों रिमूव हो चुका है। एंड ऑफ कोर्स जैसा कि ये जो फेस है वो फेस हम train में तो रखेंगे नहीं, तो मैं सिर्फ दिखाने के लिए कर रहा हूँ। सो यहाँ पर नीचे का फेस नहीं रहेगा, सिर्फ यहाँ पर ये वाला फेस रहेगा एंड ये फेस बात कर रहा है। ये फेस आपको कहाँ मिलेगा, टेलीग्राम चैनल चेक कर लीजिए, उस पर मैं आपको ये फेस दे दूंगा ग्रीन स्क्रीन वाला। सो यहाँ पर इस तरह से आप अब जैसे इसके ऊपर वॉइस ओवर करोगे तो यहाँ पर इसके मतलब तब इसका लिप्स हिलेंगे। अब इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होगा, आपको एप्पल तोड़ना होगा, उसको भी डाउनलोड करना होगा। सो हम ट्री डाउनलोड करेंगे, सर्च करेंगे ट्री, ट्री सर्च कर दिया। अब ट्री का कोई भी इमेज यहाँ पर आ जाएगा। चलिए ये वाला इमेज है, इसको हम डाउनलोड कर लेते हैं एंड अब इसके बाद हम सर्च करेंगे एप्पल। सो यहाँ पर हम एप्पल लिख देते हैं एंड एप्पल को हम सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर ये रहा एप्पल, इसको भी हम डाउनलोड कर लेते हैं। अब ये ट्री एंड एप्पल इन दोनों चीज़ों के जो बैकग्राउंड है वो हमको रिमूव कर लेना है। वो उसके लिए हम सिंपल क्रोम में फिर से आएंगे, रिमूव डॉट बीजी में आएंगे, ऊपर अपलोड बटन मतलब अपलोड इमेज में क्लिक करेंगे एंड यहाँ पर सबसे पहले ट्री का जो बैकग्राउंड है वो मैं रिमूव कर लूंगा एंड उसके बाद जो एप्पल का बैकग्राउंड है वो मैं रिमूव कर लूंगा। तो चलिए ट्री का बैकग्राउंड मैंने रिमूव कर दिया। अब हमको यहाँ पर फिर से ऊपर की तरफ जाना है, अपलोड इमेज करना है एंड यहाँ पर जो एप्पल का बैकग्राउंड है उसको भी हम रिमूव कर देंगे एंड अगेन रिमूव होने के बाद हम इसको भी डाउनलोड कर लेंगे। अभी रिमूव हो रहा है हमारा इमेज। तो चलिए हमारा जो एप्पल है वो भी रिमूव हो चुका है, तो डाउनलोड कर लेते हैं एंड डाउनलोड करने के बाद हम फिर से एक बार वापस जाएंगे kinemaster में। ये रहा हमारा kinemaster एंड अब हम इस पर लेयर में जाएंगे, मीडिया में जाएंगे एंड डाउनलोड में जाकर इस ट्री को ले लेंगे एंड ट्री को हम यहाँ पर रख देंगे। मान लीजिए कि बैकग्राउंड में कुछ चीज़ें हैं, ब्लैक नहीं है, ब्लैक में जस्ट टाइम कम है इसीलिए मैं बैकग्राउंड में कुछ ऐड करके आपको नहीं दिखा रहा हूँ। मीडिया में जाएंगे, डाउनलोड में जाएंगे एंड यहाँ पर एप्पल को थोड़ा सा छोटा कर लेंगे एंड यहाँ पर एप्पल को मैं थोड़ा सा यहाँ पर सेंड टू अगर बैक कर देता हूँ तो ट्री के पीछे एप्पल आ जाएगा इस तरह से, ठीक है। आप अगर चाहते हो ट्री के ऊपर एप्पल तो आप वो भी कर सकते हो, ब्रिंग टू फ्रंट कर देना एंड अब ट्री के ऊपर आपको एप्पल देखने को मिल जाएगा। आपकी मर्जी, आपको ऊपर रखना है या नीचे रखना है। अब इसके बाद देखिए train से मतलब जब train आएगा तब एप्पल गिरेगा, वो आप कैसे करोगे, थोड़ा सा इधर आते हैं, प्लस यहाँ पर जो की फ्रेम वाला ऑप्शन था उस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर प्लस कर देंगे एंड अब थोड़ा सा इधर आके हम एप्पल को गिरा देंगे, ये रहा। अब यहाँ पर क्या होगा, देखिए एप्पल यहाँ से गिर जाएगा, गिर गया। अब train से बात होती है एंड एप्पल ऊपर मतलब train के ऊपर चढ़ता है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, एप्पल पे टच करोगे, की फ्रेम में करोगे एंड इसको एक बार प्लस कर दोगे एंड यहाँ पर आकर आप इसको यहाँ से ऐसे कर दोगे, राइट हो गया। आप इसको टाइम लेके अपने हिसाब से करना है, मैं जस्ट आपको चीज़ें सिखा रहा हूँ, ठीक है। अब अगर इसको प्ले करेंगे, मान लीजिए train चल के आया, एप्पल से कुछ बात हुआ एंड अब एप्पल train में चढ़ गया। ईजी है, बहुत हार्ड नहीं है। चीज़ों को अगर आप सीख जाओगे तो ईजीली इस चीज़ को आप कर लोगे, बहुत मतलब काफ़ी ईजीली ये काम आप कर सकते हो, सिर्फ एक बार सीखने की देरी है। देखकर शायद आपको हार्ड लग रहा होगा, लेकिन प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करने पर ये चीज़ बहुत ज़्यादा इजी हो जाती है। मैंने खुद इस तरह के कार्टून्स बनाकर बहुत ज़्यादा अर्निंग कर चुका हूँ मैं, इस तरह का नहीं मतलब इस तरह से एनिमेट करके, ठीक है। सो यहाँ पर आप भी कर सकते हो, सिर्फ चीज़ों को थोड़ा समझो। एंड बाकी अगर कुछ भी इस वीडियो में बाकी रह गया, कुछ मैं आपको सिखा नहीं पाया तो I am really sorry, मुझे आप ज़रूर कमेंट करना। वीडियो बहुत लंबा हो रहा है फिलहाल, रिकॉर्डिंग में तो बहुत लंबा हो गया, एडिटिंग में काट छाट के कोशिश करेंगे जितना छोटा में हो सके आपको समझाने की। फिलहाल आप एसईओ देख लीजिए आप कैसे करोगे। देखिए एसईओ जो है यहाँ पर सीखने लायक कुछ नहीं है, सिर्फ यहाँ पर आप देखना कि इनके जो humpty ट्रेन्स है या फिर यहाँ पर सर्च करने के बाद जो humpty ट्रेन वगैरह आते हैं वो किस टाइटल से आते हैं, वो कैसे रैंक करते हैं, और इनमें से कोई भी एक वीडियो को ओपन करना एंड फिर आप देख लेना कि वहाँ पर टैग क्या है, डिस्क्रिप्शन क्या है एंड वहाँ का टाइटल क्या है। टाइटल तो यहाँ पर है, टाइटल आप देख सकते हैं, वैसा कोई टाइटल देना, डिस्क्रिप्शन में जो है आप वैसा कुछ देना एंड यहाँ पर टैग्स हैं आप वैसा कुछ देना। टैग्स देखने के लिए आपको ट्यूबबडी का एक्सटेंशन डाउनलोड करना होगा एंड वीडियो में कुछ यूनिक करना, इनके वीडियोस को देखना, सीखना कि वो कैसे बात करते हैं। बाकी उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, Instagram में फॉलो करना और, और शायद कुछ मत करना, इतना जितना कहा उतना कर देना। बाकी आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में। हाँ, वीडियो आपको कैसा लगा जरूर कमेंट करना एंड क्या आप इस तरह के लंबे वीडियोस देखना चाहोगे जहां पर आप सीख तो बहुत कुछ सकते हो लेकिन थोड़ा सा बोरिंग हो सकता है, सो वो भी मुझे कमेंट में बताना।
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game.